जब कोई स्टॉक अपना एक रेंज बना लेता है और कुछ दिन उस रेंज के ट्रेड करने के बाद उस रेंज को विथ हाई वॉल्यूम ब्रेक करके ऊपर जाने का कोशिश करते हैं, तो हम लोग उसको ब्रेकआउट स्टॉक बोलते हैं। मगर प्रॉब्लम ये है कि हम लोगों को ये पता नहीं चलता कि वो एक्चुअली में ब्रेकआउट है या फिर फॉल्स ब्रेकआउट है, तो हम लोग उसके अंदर ट्रैप हो जाते हैं। मगर आपका चिंता का कोई बात नहीं है, मैं इस वीडियो के अंदर ऐसे तीन ब्रेकआउट स्टॉक को लेके बात करूंगा जिसके अंदर आप अभी के लिए पोजीशन बना सकते हो। मगर वीडियो में आगे जाने से पहले अगर आप इस चैनल के अंदर नए हैं, इस तरह का और भी वीडियो देखने के लिए और इंट्राडे का डेली बेसिस वीडियो देखने के लिए इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद पास में जो बेल नोटिफिकेशन है उसको ज़रूर प्रेस करना, क्योंकि वो नहीं करने से आपके पास कोई भी नोटिफिकेशन नहीं जाएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं एक चीज़ आप लोगों को बोलना चाहूँगा कि मेरा एक फ्री Telegram channel है जो कि बाज़ार इनसाइट नाम पे आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। आ, उसका वहाँ पर मैं बहुत सारी चीज़ें पोस्ट करता हूँ, तो अभी तक अभी उसके अंदर नहीं है तो वहाँ पर होना ज़रूरी है। उसका लिंक आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और उसके साथ मेरा जो WhatsApp channel है उसका भी लिंक आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन और पिन पिन कमेंट में आपको मिल जाएगा, वहाँ पर जाके ऐड हो जाइए। कल के वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जो प्रीवियस एपिसोड था, यानी के लिए आज के लिए जो एपिसोड था उसको रिव्यू कर देते। पहला स्टॉक मैं बताया था सन फार्मा के अंदर, आज मार्केट के अंदर आप लोगों ने देखा फ्री फॉल हुआ था मॉर्निंग से, हम लोगों ने देखा सारे स्टॉक गिरा है। आ, उसका कुछ रीज़न है, वो अलग चीज़ है। हम लोग अब प्राइस के बारे में बात कर लेते हैं। सन फार्मा के अंदर जो मैंने दिया था, सन फार्मा में यहाँ पर आ, कुछ ऐसा हुआ कि मॉर्निंग में बाई लेवल एक्टिवेशन हुआ था। मॉर्निंग में सन फार्मा ऐसा एक स्टॉक था जो ऊपर गया था, पूरा मार्केट नीचे आया, लेकिन सन फार्मा हम लोग जो मैंने दिया था वो प्रॉफिट करके दिया है आप लोगों को। अब देख सकते हैं यहाँ पर एक्टिवेशन हुआ था साढ़े नौ बजे के आसपास, उसके बाद सीधा ये ऊपर गया 1757 58 के आसपास, जो कि हम लोग का टारगेट था, एग्जैक्ट वहाँ पर हिट हुआ, उसके बाद ही नीचे आया है। प्रॉफिट अच्छा खासा इसके अंदर देके गया है। सेकंड था स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, भारी गिरावट हुआ मॉर्निंग से। यहाँ पर स्टेट बैंक के अंदर गैप डाउन ओपन हुआ, हालांकि हम लोग का टारगेट जो लेवल था 846, उसके काफ़ी नीचे ये ओपन हुआ था। अब देख सकते हैं हम लोगों का, अगर आपने फिर भी यहाँ पर एंट्री लिया है 830 के आसपास, वहाँ से भी नीचे आया है 799, 800 के करीब करीब चले आया है, लगभग चार साढ़े चार परसेंट नीचे आया है। Huge fall, 36 point fall आया है, ह्यूज प्रॉफिट भी आया है अगर आपने इसके अंदर ट्रेड किया है तो शॉर्ट सेल में। और थर्ड जो मैंने दिया था वो था अंबुजा सीमेंट। अंबुजा सीमेंट के आ, हम लोगों का जो लेवल था एग्जैक्ट वहीं पर एक्टिवेशन मिला है आपको 649, 649 यहाँ पर एक्टिवेशन मिल गया था। मैंने जो लेवल दिया था आप देखिए एग्जैक्ट वहाँ पर ये एक्टिवेशन दिया और नौ पचास के आसपास, उसके बाद सीधा नीचे आया, यहाँ तक लो लगाया 633, 34, जो कि हम लोग का सेकंड टारगेट था। फर्स्ट टारगेट सेकंड टारगेट दोनों टारगेट हिट हुआ, ह्यूज ह्यूज प्रॉफिट मिला।
तो जो स्टॉक मैंने दिया था तीनों के तीनों के अंदर अच्छा खासा प्रॉफिट मिला है, ह्यूज प्रॉफिट मिला है। इस एपिसोड को मैं आ, मेरा एंड स्क्रीन में मैं जोड़ रहा हूँ, जाके ज़रूर एक बार उसको चेकआउट कर लीजिएगा, मैच करवा लीजिएगा। अब हम लोग चल पड़ेंगे वीडियो के ऊपर और कल यानी कि सिक्स ऑफ अगस्त के लिए जो तीन स्टॉक रहेगा डिस्कस कर लेते हैं। पहला स्टॉक रहेगा वो रहेगा टाटा कंज्यूमर के ऊपर, एक फार्मा से सॉरी ये एक एफएमसीजी सेक्टर स्टॉक है। मार्केट जब नीचे आता है एफएमसीजी सपोर्ट देता है। उसी तरह से टाटा कंज्यूमर आप लोगों ने देखा आज करीब करीब पॉइंट फाइव परसेंट के आसपास ऊपर जाके क्लोजिंग दिया है। आ, ये एक फ्लैट ट्रैक है। यहाँ पर अगर आप मैं जैसे कि आप लोगों को बोलता हूँ कि मैं हमेशा प्राइस एक्शन की यूज़ करता हूँ, यहाँ पर मैंने एक प्लॉट कर दिया और इस लेवल के आसपास आप देखिए ये मैंने यहाँ पर प्लॉट कर रहा हूँ और यहाँ पर अगर आप देखें ये फिबोनाची रिट्रेसमेंट प्लॉट हो गया और ये जो टॉप एरिया लगाया था ये एरिया इसका रेजिस्टेंस है one two one three one two one two के आसपास। आ, तो वन टू वन फोर के ऊपर अगर जाएगा ये कल और जाने के बाद एटलीस्ट दस मिनट उस लेवल के ऊपर सस्टेन होगा। पाँच पाँच मिनट का दो कैंडल वेट कर लीजिएगा, जो भी लेवल मिलता है उसके ऊपर से हम लोग उसको बाय करेंगे, लेकिन इस लेवल के ऊपर जाके 10 मिनट सस्टेन होने दीजिए। और अगर ये यहाँ से रिजेक्शन होता है और नीचे चले आते हैं तो इस एरिया जो कि इसका 50 परसेंट वन वन नाइन फोर है, 1194 के नीचे 1193 के नीचे आके अगर ये 10 मिनट इस एरिया के नीचे सस्टेन हो जाते हैं, ये एरिया के नीचे ये स्विंग बना था उसके नीचे ये एरिया के नीचे, तो हम लोग उसको वहाँ से शॉर्ट सेल करेंगे। दोनों ही कैश का लेवल स्क्रीन पे दे दिया हूँ, अपने अपने रिस्क एपेटाइट के हिसाब से ट्रेड लीजिए। अगर आप नए हैं मार्केट के अंदर, अगर आपको लगता है कि आपको हैंड होल्डिंग सपोर्ट की ज़रूरत है तो मेरा तीन व्हाट्सएप वहाँ पर प्रीमियम ग्रुप है जहाँ पर आप ज्वाइन कर सकते हैं। इक्विटी इंट्राडे प्रीमियम सर्विस जिसके अंदर इक्विटी स्टॉक्स के ऊपर मैं व्यू देता हूँ daily basis hand holding service के साथ, लेवल स्टॉप लॉस के साथ। आ, उसके अंदर अगर आप जोड़ना चाहते हैं फाइव नाइन्टी नाइन पर मंथ का छोटा सा फीस है। सेकंड जो है ऑप्शन के ऊपर है, इंट्राडे बैंक निफ्टी ऑप्शन के ऊपर मैं काम करवाता हूँ, वहाँ पर अगर आप ऐड होना चाहते हैं इंट्राडे व्यू देता हूँ व्हाट्सएप पे, अगर वहाँ पर आप काम करना चाहते हैं सिक्स नाइन्टी नाइन पर मंथ का छोटा सा फीस है। और थर्ड जो है B T S T, S T B T, F N O segment के ऊपर, एक फ्यूचर के ऊपर, एक ऑप्शन के ऊपर बी टी एस टी यानी कि आज बाई करेंगे कल सेल, कल सेल करें, आज सेल करेंगे कल बाई, ऐसे व्यू देता हूं। उसके अंदर अगर आप जोड़ना चाहते हैं एट नाइन्टी नाइन पर मंथ का छोटा सा फीस है। लेकिन एक बात यहाँ पर क्लियर कर देता हूँ, मैं कोई सेबी रजिस्टर्ड एडवाइज़र नहीं हूँ, ये कोई एडवाइजरी सर्विस भी नहीं है, प्योरली एजुकेशनल सर्विस है। मैं जो ट्रेड करता हूँ उसके बेसिस पे मेरा जो एनालिसिस रहता है उसके बेसिस पे मैं सपोर्ट देता हूँ। तो अगर ये जानने के बाद ही आपको अच्छा लगे, आपको लगे, लगे कि सही है, तभी आप यहाँ पर आइए। मेरे पास व्हाट्सअप नंबर मैंने दे दिया है, व्हाट्सअप करके आप ज्वाइन कर सकते हैं।
सेकेंड व्यू में चल पड़ते हैं। सेकेंड जो रहेगा हम लोगों का फिर से एक एफएमसीजी सेक्टर स्टॉक आईटीसी लिमिटेड के ऊपर रहेगा। आईटीसी के ऊपर चार्ट देख, पाँच मिनट का टाइम फ्रेम का चार्ट मैंने ओपन कर लिया है। अगर आप देखें इस टोटल एरिया का रिट्रेसमेंट मैं कर लूँगा। यहाँ से देखिए ये फिबोनाची रिट्रेसमेंट मैंने लगा दिया और इस एरिया को ध्यान से देखिएगा, इसका जो ये 38% वाला एरिया है ये बहुत बढ़िया एरिया है, कंसर्न एरिया है। बार बार यहाँ से रिजेक्शन हुआ, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर। तो कल अगर इस एरिया को ब्रेकआउट करते हैं और ब्रेकआउट करने के बाद उसके ऊपर जाके 10 मिनट सस्टेन हो जाते हैं, इंपॉर्टेंट है, इंतज़ार कर लीजिएगा। अगर ऐसा होता है तो आईटीसी लिमिटेड को हम लोग वहाँ से बाय करेंगे 487 के ऊपर से। 487 के ऊपर 10 मिनट सस्टेन होने से आईटीसी को बाय करेंगे। और अगर कल देखते कि ये रिजेक्शन हो गया और रिजेक्शन होने के बाद ये यहाँ से नीचे आने का कोशिश कर रहा है, इस एरिया के नीचे आने का कोशिश कर रहा है और इसका जो 38% एरिया है 482, 482 के नीचे आके अगर ये 10 मिनट इस एरिया के नीचे आके सस्टेन हो जाते हैं तब हम लोग वहाँ से उसको शॉर्ट सेल कर देंगे। दोनों ही कैश का लेवल स्क्रीन पे दे दिया हूँ, अपने अपने रिस्क एपेटाइट के देखिए, उसके हिसाब से ट्रेड लीजिए। फाइनल भी में जाने से पहले मैं आप लोगों को एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप इस वीडियो चैनल के अंदर नए हैं इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर पे पास में बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिए और लाइक करके बताना कैसा लगता है इस वीडियो को। लाइक टारगेट 50 प्लस है, थोड़ा अचीव कर दीजिए ताकि मुझे भी थोड़ा मोटिवेशन मिले, डेली बेसिस आप लोगों के लिए वीडियो ला पाऊँ मैं। थोड़ा लाइक जल्दी से कर दीजिए और कमेंट करके बताना कैसा लगता है वीडियो। कोई भी सजेशन सुझाव है तो ज़रूर बताना अपने खुद के लैंग्वेज पे, कोई बात नहीं, जो भी लैंग्वेज पर प्रेफर करते हैं उसी लैंग्वेज पे कमेंट करना। कुछ भी जानना है, कुछ भी पूछना है, कोई भी सजेशन देना है, कॉमेंट एक एक करके जाना है, ठीक है। चल पड़ते हैं फाइनल व्यू में। फाइनल जो व्यू रहेगा वो रहेगा भारत पेट्रोलियम बीपीसीएल के अंदर। बीपीसीएल के अंदर डेढ़ परसेंट के करीब करीब फॉल देखा है हम लोगों ने, तो इसका भी मैं रिट्रेसमेंट यहाँ से कर लूँगा। ये टॉप एरिया से ये बटम एरिया आप देख सकते हैं, टोटल एरिया का रिट्रेसमेंट मैंने कर लिया है और इसका जो 62% एरिया है 344, 344 के ऊपर अगर ये जाएगा तब हम लोग उसको वहाँ से बाई करेंगे। लेकिन क्या है, 10 मिनट उस एरिया के ऊपर जाके सस्टेन होने दीजिए। अगर ऐसा होता है तो 344 के ऊपर सस्टेन होने से बीपीसीएल को हम लोग बाई करेंगे। और अगर ये यहाँ से रिजेक्शन होता है और इसका 23% वाला एरिया 338, ये एरिया इस एरिया के नीचे अगर आते हैं और उसके नीचे 10 मिनट सस्टेन हो जाते हैं तब हम लोग शॉर्ट सेल करेंगे। दोनों ही कैश का लेवल मैंने स्क्रीन पे दे दिया है, अपने अपने रिस्क एपेटाइट को देखिए, उसके हिसाब से ट्रेड लीजिए। तो ये था आज का एपिसोड। कल का जो एपिसोड मैंने दिया था एंड स्क्रीन में दे दिया, ह्यूज प्रॉफिट दिया था आज को ट्रेड में, तो जरूर जाके इस वीडियो को एक बार देखिए। और मेरा जो स्विंग ट्रेड के लिए वीडियो मैंने दिया था उस एपिसोड को भी एंड स्क्रीन में दे दिया हूँ, जाके एक बार देख लेना। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा है। मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए सबको नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।